तो फ्रेंट्स जैसे आपने थम्निल में देखा कि पांसुरू बचाएंगे तो फ्रेंट्स मैं आगे Amazon की साइट पर और जैसे मैं सर्च करता हूं 5mm तो फ्रेंट्स जितने भी इस तेग में नीचे स्कूल्डवन कर रहा हूं और फ्रेंट्स सबसे नीचे आप देख सेगे तो यह जो आ गया है इस पर मैं क्लिक करता हूं तो दोस्त आप इसके रेट देख सकते हैं 536 रुपे वाव 536 पर कुछ होते नहीं तो फ्रेंट्स काफ प्लीज वीडियो पूरी देखेंगे चलते हैं अबने टोइक पर समर एक्सपेरिमेंट्स जैसा आप मेरा हात में देख रहो यह कूकर का सेफ्टी वाल फ्रेंट्स जो यह रेलो कलर का देख रही तीन रुपे का और सिल्वर कलर का दूस्ते दस रुपे का मुझे मिला है औ तो दोस्तो आज 5mm का यानी की साफ्ट कर्णेटर का वर्क हम इससे लेंगे और दोस्तो आप देख़को तो साथ सफ़ फिचते डी सी मोटर में रहाती में उसमें यह कनेट कर रहा हूं तो बहुत ही तरह से अहीं लगता है कि इसी के लिए बना है सब देख से गिसे कुछ मे तो आपको सामने दे रहा हूं इसली हट जाता है तो ऐसे कोई बड़े बात नहीं है यहां में से निकाल लूंगा काला काला सा दोस्तों यह फाइर के वेसे हो गया है तो आप देख सकते हैं हटा दो तो काफी इजी हट जाता है अफ्रेंट यहां भी कंप्लेट चुका है और दोस्तों आप इसे क्या करना थोड़ा कपले साफ कर दीजिए क्योंकि इस पर एक तरह कार्बन लग गया है जो फायर का तो आप देख सकते हैं तो थोड़ा लूज है अब दोस्तों बहुत से लोग क्या करते हैं कि एंगल ग्रेंड बनाने के लिए यह यूज करते हैं तो अगर आप मैं लगांगो तो क्योंकि पाइप के अंदर पहली लूज हमारा मोटर तो अलबो काफी ओल लूज हो जाएगा तो आप देख से काफी लूज है सो फ्रेंड मैंसे यूज ने करूंगा आप से यूज कर सकते हो आपका टाइम भी बच जाएगा और काम भी कम हो र रहा हूं तो अगर मैंसे लगा दूज है काफी बड़ा प्रोचक्ट बना दिया हो फ्रेंड मैं स्विच यूज कर रहा हूं कोई साभी स्विच आपके पास जो अवेलेबल आप यूज कर सकते हो इसका काम सी ओन और ओन और करना होता है अब आप देख सकते हैं कि पाइप क बहुत इजी है आपको सिर्फ एक स्विच लगाना है तो आप देख सकते हैं मैं निकाल दें दो आपके पास अवेलिबल हो लोकल मार्केट में आप लगा सकते हैं दोस्तों वैसे स्विच इतना मजबूत नहीं होता लोंग टाम नहीं चलता तो फिलाल मैंसे लगा दिया है पॉस्त लगवागता है देखने में तो आप देशका तेप लगा दिया दो इसको मैं लगा दूब है और दूसरा पोजिटिव और फ्रेंट्स यहां मैं एक पीविच कर टोकड़ा ले जो की पायप होता है कूछ फ्लेट करके मैंने जो गेस पर थोड़ा से फ्लेट कर तो आप देखते हैं मैंने एमसी ले लिया है और में अच्छे से लगा दूगा और थोड़ा से अंदर बहुत अच्छे से सोलिट हो जाएगा तो आप देखते हैं अगें वाल वे लिया है है अब मैं इसकंद लगाँगा तो आप देखते इस कंदे भी थोड़ा सा लूज है तो मैं क्या करना वालो हो जो वाइट होती है कोई भी आपका पास टेप हो तो दोस्तों आप इससे लगा सकते हैं उससे पहले इसमें थोड़ा सा जो इंस्टेट गुलू होता है उसको लग पहला में इस पर एक नट और चड़ाएंगे यह आपके पास कोई वाशरू आप लगा सकते हो अब इस पापको वाल लगा देना है तो जैसे वाल लाद देखतों बिल्कुल फिक्स यह हो चुका है अब मैं थोड़ा जो नट है इसको कस देता हूं अच्छे साब कसना है तो च अगर आप बैटरी से चलाएंगी तो बहुत अच्छा वर्क करेगा बैटरी जाद एंपर की होती है तो आप उससे चलाओ गया तो बहुत अच्छे सावर करेगा और यह कुछ आप देखते हैं काफी है आईरन की सो शीट है तो इससे मैं कटकर आपको दिखा देता हूं जि अगर आप बिल्गुट प्रोफेशनल हो तो अलग से बना ले सकते हो मसीन लेकिन आप घर में अगर काम करते हो या आप को प्रोजेक्ट बनाते रहते हो तो आपके लिए मश्ट यानि गेजट है आपके पास होना ही चाहिए अब दोस्तों बहुत सो लोग मुझसे पूच् करते हो लेकिन आपको चाहिए तो आपको 775 डीसी मोटर लगा सकते हो फ्रेंट्स वीडिया को कैसे लगी प्लीज आपना फीट्रेबग मुझे जबर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैप को सब्सक्राइब कर दीजिए तो दोस्तों आप इस अपने सारे कर सकते हैं जैसे मैं प्रोजक्त बनाता हूं तो में लिए यानि मश्ट यानि अच्छा ही गैजट है तो चले फ्रेंट्स मिलते हैं जल्दे नेक्स वूड़ है तक तक आप जोड़े समर एक्सपरेंट्स है थैंकि सो मॉच फ्रेंट्स मुझे तरह वक्त देर के लिए